Diwali DIY part nine में आपका स्वागत करती हूँ एक candle holder के साथ जो कि बहुत ही प्यारा और Cardboard से हमने बनाया है। वेस्ट Cardboard हमको कहीं से भी मिल जाता है। तो ये Cardboard मैंने थोड़ा सा ले लिया है, उसको शेप में कट करके अच्छे से, और ये मास्किंग टेप मैंने लिया है ताकि साइड के जो कॉर्नर्स है वो मैं कवर कर सकूँ। और ये एंड तक इतना ब्यूटीफुल लगेगा ना, जैसा कि आपने देखा है, और कैसे बनाना है वो भी बहुत ईजी प्रोसेस है। तो यहाँ पर मैंने मास्किंग टेप को अच्छे से चिपका दिया है, थोड़ा भी इधर उधर नहीं करना है, बहुत अच्छे से पेस्ट कर लेना है। और फिर मैंने यहाँ पर ग्लू लगा दिया है। ग्लू लगा के यहाँ पे मैंने सेम शेप का जो पेपर काटा था वो मैं स्टिक कर लूँगी। और वैसे तो हम पेंटिंग करते हैं, बट आज पेंटिंग नहीं, हम स्केच करेंगे, क्योंकि पेंटिंग में कुछ लोगों को पसंद नहीं आता है कि हाथ ख़राब हो जाते हैं, पैर ख़राब हो जाते हैं या जो भी चीज़ है, इसमें कुछ नहीं करना पड़ेगा। तो यहाँ पे पहले मैंने कॉर्नर्स में स्केल से लाइन खींच ली है पेंसिल की हेल्प से, और फिर मैंने आठ आठ सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे, मतलब तीनों में इक्वली हमको डिवाइड करना है। आपका Cardboard जित, जितना भी एरिया है उसमें तीन पार्ट्स में हमको डिवाइड कर लेना है, चाहे वो आप स्केल से मेजर करके भी कर सकते हो। उसके बाद सबको एक एक करके कलर कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ब्लू कलर लिया है, मेरे पास बहुत सारे कलर्स है। इसका स्केच पेन में आपको जो कलर पसंद हो आप वो ले लो, या फिर अगर आपको पेंट करना हो तो वो भी आपकी चॉइस है। बट मैंने सोचा चलो पेंट तो बहुत कर चुके हैं, चलो स्केच पेन का भी यूज़ कर ही लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने तीनों कलर्स कर दिए जो मुझे अच्छे लग रहे थे, lemon yellow, blue and pink. आप आपकी चॉइस के ऐड कर सकते हो। और यहाँ पर मैं बीच में ना मिरर्स लगा दूंगी, तो मैंने ग्लू लगाया है और फिर इस शेप के जो मिरर्स है छोटे छोटे से वो मैंने ले लिया है। तो आप डेकोरेशन अपने हिसाब से भी कर सकते हो, बट मैंने मैंने जो बनाया है ना मुझे खुद देख के इतना प्यारा लगा कि मैं बता नहीं सकती। तो चलो हमने यहाँ पर मिरर्स लगा दिए। अब वो जो कैंडल है, tea light कैंडल, ये हम थोड़ा इस पर भी मिरर लगा लेंगे, ताकि मिरर पे क्या होता है रिफ्लेक्शन जब आता है ना तो बहुत ही सुंदर दिखता है। तो यहाँ पर मैंने इसलिए, बाकी आपकी विश है कि आपको डेकोरेट करना है कि नहीं करना है कैंडल को, बट मैंने तो किया है ताकि मैं और इसको एनहेंस कर सकूँ और डेकोरेटिव बना सकूँ और बहुत ही अच्छा दिखे। तो यहाँ पर मैंने तीनों कैंडल्स को भी अच्छे से मिरर से डेकोरेट कर दिया है। नेक्स्ट स्टेप है कि कैंडल को बीच में रख के और फिर हम पर्ल्स लगा लेंगे। तो थोड़ा फेविकॉल लगा लेना है, कैंडल को हटा के भी आप कर सकते हो, पर शेप जो है कैंडल के आसपास ही होना चाहिए। तो ये पूरे पर्ल्स मैंने लगा लिए। ऐसा हमको दो जो और हैं उनमें भी वैसे ही कर लेना है, सेम प्रोसेस हमको रिपीट कर लेनी है और बहुत ही अच्छे से जो पर्ल्स है वो चिपका लेना है। इसके जगह आप मिरर्स भी चिपका सकते हो, बट मुझे इसमें मिरर और पर्ल दोनों का काम करना था और ये इतना सुंदर लग रहा था ना। और यहाँ तक कि आप प्रोसेस एंड कर सकते हो, मतलब ऐसे में भी बहुत अच्छा दिखेगा, बट क्योंकि मेरे पास ये लेस थी और मुझे लगाने की बहुत इच्छा हो रही थी, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेगा ये। तो ये देखो मैंने यहाँ पे लेस लगा दी है फेविकॉल से चिपका के, और ये देखो इतना प्यारा दिख रहा है यार। मतलब मैं आपको जब जला के बताऊँगी ना तो आपको और ही उसका जो लुक है वो एनहेंस होके दिखेगा। तो ये देखो लेस मैंने लगा दी है और कितना प्यारा सा लुक लग रहा है यार। और ये पार्ट नाइन है जो मैं आपको दिखा रही हूँ, ऐसे आठ पार्ट्स और बनाए हैं, तो आपने देखे कि नहीं देखे ज़रूर बताना, नहीं देखे तो ज़रूर देख लेना।
और ये देखो यहाँ पे मैंने जो कैंडल्स है वो जला ली है और कितना खूबसूरत सा दिख रहा है। मैं आपको इसका मिरर में भी दिखाऊंगी। और ये देखो इसका फाइनल लुक, तो कितना प्यारा कितना सुंदर लग रहा है यार। ये candle holder कितना इजी है। आपको पता है आपको क्या करना है, जल्दी से जाओ लाइक एंड सब्सक्राइब करो ताकि हम मिल सके नेक्स्ट DIYs में। और thank you मुझे इतना सपोर्ट करने के लिए।